हेलो गाइज मैं हूँ अर्णव और आपका स्वागत है मेरे जावस्ट्रिप टूटोरियल के लेक्चर नमबर 14 में तो हमने लेक्चर 13 में कुछ पुष एरे शिफ्ट और एरे अंशिफ्ट तो चलिए आज कुछ और अरे में अपर लिखता हूं लेक्चर 14.js कि अब सबसे बढ़े मैं एक बनाता हूं यहां बर मैं बार से करता हूं लेक्चर 13 वारी अरे कोपी कर लेते हैं जीनो से लेकर 10 तक अब इसके इंदर करते हैं अब इसके इंदर करते हैं अब इसके बीच में क्या लिखता हूं अब माली जैंको एक एरे दी हुई है मैंको इस एरे को करना है मढ़ा नाइटन है अब मुझे क्या करना है मैं को टैन से लेकर वन तक करना है पर इसके लिए मैं आपर क्या करूंगा करूंगा यह चैक करते को एरे रिवर्स और यह को अब तो भी हांपर रण होने वाला है उससे अब यह क्या प्रिट करेगा 10 से लेकर 1 तक तो अब देख सकते हैं रिवर्स हो चुकी है अब माल दीजे में दी हुई है मैं को सोट करना आपको सोट का मतब पता है न मैं जैसे इंक्रीजिंग और में जैसे स्टार्ट हो जैसे 123456 ऐसे तो इसके लिए मैं कर दिखूंगा एरे डोड सोट तो आपको सोट के बाल भी ब्लैकेट्स लगाने है तो आप देख सकते हैं 123456789 इसमें प्रिट कर दिया है तो आप देख सकते हैं इसने अरे को सोट कर दिया तो चलिए अब मैं आपसे कोशन अरे डोड reverse है तो उससे क्या होगा पहले रे सोट हो जाएगी उसके बाद रिवार्स भी कर देगा तो यह देख सकते हैं इसके इसने स्कैटर्ट मतलब यह किदो उसको क्या करें गई इस ने टिसंगर में कर दिया है यह पहले इंक्रीजिंग और में सोट करेगा और इसको रिवर्स कर देगा जिससे इसे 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 यह तो आप देख सेटें कि नहीं जादा यह तो बहुत है अब ऐसे करते हैं अब आपर नंबर को मैं चेंज कर लेता हूं यहां पर पहले करना इसक है मैंगो को मैंगो कि बनाना वर गौवा जिस कि आतो हले मंगे क्या करना है मैं यह पर जैक करना है इस और इसके इंदर मांगो है कि इस इंदर तो उसके लिए मैं आपर क्या करूंगा लैट विधि अंतर अ मैंको की तरह लिखा है मैं आपर सिर्फ इंक्ल्यूट रिख लेता हूं यहां पर लेट इंक्ल्यूट इस इस लिए आपको भी अपर करते हैं नहीं तो चलिए हम एक बार इंक्ल्यूट को यहां पर देखते हैं अभी इंको आउटपुट देगा ट्रू अब अगर माली जे मैं इसके अंदर कुछ ऐसा दिखूं जो कि इसके अंदर नहीं है अब यह क्या करेगा फॉल्स तो अब आप देख सकते हैं यहां पर इसने यहां पर मैंगो में कर रहा है त तो माली मुझे क्या करना है हमने पिछली वीडियो में हमने सीख था कि पता हम लास्ट और फॉस्ट से अडिमेंट को रिमूव का से कर सकते हैं लेकिन हमने आपको स्खांगा elements को बीट को करते हैं तो उसके लिए मैं याँ पर क्या करूंगा such a . मैं पर यूज करने वाला हूं इस तो फूट इंदेक्स लिखना है को से मुझे स्टार्ट करना है तो कि इसके बाद मुझे कितने अलेमेंट को रिमूव करना तो मुझे करना है यहां पर क्या आप्पुट करेगा अब को यह लिये हैं मैं एक फ्रूर्ट करना था मैं इसको कन्सोल लो खिया ऐपल बनाना और गावा देख सकते हैं इसने तो माली जे मैं करना है तो इसके लिए मैं यूज़ कर सकता हूं लेकिन मुझे मुझे इसका थर्ड रिमेंट करना है तो मैं अब इससे क्या करेगा इस इसने बनाना को रिमूव कर दिया है अब इसने प्रिंट किया एपल मैंगो और गवावा अब मान लीजे मुझे करने कि ने इसके मुझे सब्सक्राइब को रिमूव कर दिया तो में को रखते हैं अब यहां करने के लिए तो इसके दर मैं क्या करूंगा है आपकल है और को चुछ और फूट्स के नाम लिख लेते हैं और को अरेंज को यह वे क्या होता है किवी तो क्या करते हैं मैं को इन दोनों को मर्ज करना है तो मैं आपर क्या करूंगा लेट है टोडल को वह एक है टोडल प्रूट्स इस इकवल डूट्स डॉट कॉनकाइट है तो कॉनकाइट के अंदर मैं को वह रहे का नाम लिखना है या दिए उस यह को नाम लिखना है जो कि तो जब मैं इसको console log करूंगा में total fruits को तो यह एक एक ही array हमको बना कर देगा तो आप देख सकते हैं एक ही array है उसके अंदर कितने elements होगे 1,2,3,4,5,6,7 इसके इंदर 4 elements थे इसके इंदर 3 elements थे array को merge करकर इसने सारे सारे fruits को एक ही बार में print कर दिया है तो चलिए मैं को लगता है आपको यह सारे array method से मुझा आगे होंगे तो array method काफी जादे important है कि इंटर्व्यों में काफी जादे important होता है तो जलिए आज किस वीडियो में इतना ही मैं विलूंगा आप से अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइग